पंजाब में Congress और आप में घमासान। Congress ने नए चेहरों पर लगाया दांव। Congress के गढ़ में आप की सेंध मारी। पंजाब में बदल गए चुनावी समीकरण। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। पंजाब की तेरह लोकसभा सीटों के लिए चुनावी रण पूरी तरह से तैयार है। आम आदमी पार्टी और शिरोमणि अकाली दल ने सभी तेरह उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। वहीं Congress ने भी अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। बीजेपी ने अभी तक सभी सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा नहीं की है। पंजाब में वोटिंग चुनाव के आखिरी चरण यानी एक जून को सातवें चरण में होगी। पंजाब में मुकाबले को ये जो तथ्य रोचक है वो बन रहे हैं कि पूरे देश में एक साथ इंडी गठबंधन के बैनर तले लड़ने वाली आम आदमी पार्टी और Congress पंजाब में अलग अलग चुनाव लड़ रही है। दोनों पार्टियां चंडीगढ़, हरियाणा, दिल्ली, गुजरात और गोवा में गठबंधन कर चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन पंजाब में आम आदमी पार्टी सत्ता पर काबिज है और Congress मुख्य विपक्षी है। दोनों पार्टियां पिछले दो साल से लगातार जुबानी जंग में जुटी हैं, लेकिन जब पंजाब के सीएम राज्य से बाहर चुनाव प्रचार के लिए पहुंचते हैं तो उनके सुर पूरी तरह से बदल जाते हैं। देखिए भगवंत मान गुजरात पहुंचकर कैसे इंडिया अलायंस की जीत की बात कर रहे हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा,
आम आदमी पार्टी दो सीट लड़ रही है नहीं गठबंधन के साथ। पहले भी आए थे वहां जी और पहले भी वादा करके गए थे कि जब भी बुलाएंगे गुजरात वाले हम हाजिर होंगे और हाजिर हो गए। और जिस तरह का रिस्पांस पंजाब में, कुरुक्षेत्रा में, दिल्ली में और उस समय जब आप आपके कैमरों ने दिखाया भरूच का और भावनगर का कितना बड़े रोड शो और अपने आप लोगों का आना, ये इस बात का संकेत है कि लोग नई कहानी लिखने को तैयार हैं।
तो पंजाब के सीएम कह कुछ रहे हैं और उनकी बॉडी लैंग्वेज कुछ और ही कहानी बयां कर रही है। वैसे आम आदमी पार्टी इस वक्त अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही है, क्योंकि आपके मुखिया और स्टार प्रचारक इस वक्त तिहाड़ में हैं। पार्टी भ्रष्टाचार के कई मामलों में बुरी तरह से घिरी हुई है। इधर बीजेपी ने भी आम आदमी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। वहीं आप नेता लगातार पीएम मोदी को निशाने पर ले रहे हैं। आप सांसद संजय सिंह ने एक बार फिर दिल्ली में चुनाव प्रचार के दौरान मीडिया से बात करते हुए पीएम मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा,
भी है कि जिस तरह से उनके बेटे, उनके लाल अरविंद केजरीवाल को मोदी सरकार ने जेल में डाला है, जेल का जवाब वोट से देने के लिए लोग तैयार हैं। आज मोदी जी की एक ही गारंटी है, झूठ बोलने की गारंटी। उन्होंने दो करोड़ नौकरी पे झूठ बोला, उन्होंने पंद्रह लाख पे झूठ बोला, उन्होंने पक्का मकान देने के नाम पे झूठ बोला, उन्होंने इस देश की जनता से बार बार झूठ बोलने का काम किया। तो उनकी झूठ की गारंटी का जवाब इस बार जनता अपने वोट से देगी। जनता कह रही है मैं किसान हूं और मेरी गारंटी है कि मोदी की गारंटी एक झूठी गारंटी है। महिलाएं कह रही हैं मोदी की गारंटी एक झूठी गारंटी है। नौजवान कह रहा है मोदी की गारंटी झूठी गारंटी है। दिल्ली और देश के लोग कह रहे हैं मोदी की गारंटी झूठी गारंटी है, उसका जवाब लोग देंगे।
तो आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह का कहना है कि जिस तरह दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जेल में डाला गया, लोगों में उस बात को लेकर गुस्सा है। वो जेल का जवाब वोट से देने को तैयार है। जनता कह रही है कि मोदी की गारंटी झूठी गारंटी है, वो उसका जवाब देंगे। आज जिस तरह से संविधान, लोकतंत्र, आरक्षण को खत्म करने की कोशिश की जा रही है, जनता उसका जवाब देगी। लेकिन संजय सिंह फिलहाल खुद ही भ्रष्टाचार के मामले में जमानत पर हैं और ये वो शख्स कह रहा है जिसकी पार्टी के मुखिया खुद करोड़ों के घोटाले में जेल में बंद हैं। वैसे इधर पंजाब में इस बार आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के चुनावी गणित जो हैं वो पूरी तरह से गड़बड़ा चुके हैं। कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव में इस बार पंजाब में नए चेहरों पर दांव लगाया है। पार्टी का दावा है कि ये चेहरे बेहतर चुनाव परिणाम देंगे। इसका सीधा फायदा विपक्षी गठबंधन को मिलेगा। कांग्रेस ने पंजाब में अब तक जिन उम्मीदवारों को चुनाव मैदान में उतारा है उनमें तेरह में से केवल दो ही पुराने चेहरे हैं। इस बार के उम्मीदवारों की लिस्ट देखें तो पुराने कांग्रेस सांसदों में अमृतसर सीट से गुरजीत सिंह औजला और फतेहगढ़ साहिब सीट से अमर सिंह ऐसे ही प्रत्याशी हैं जिन्हें बदला नहीं गया है। कांग्रेस के पंजाब प्रभारी देवेंद्र यादव ने कहा कि पार्टी ने इस बार के चुनाव के लिए जीतने वाले उम्मीदवारों को मौका दिया है। इसका फायदा लोकसभा चुनाव में पार्टी को मिलेगा। उन्होंने कहा कि पंजाब के समीकरण देखें तो अब तक भारतीय जनता पार्टी और शिरोमणि अकाली दल एक साथ लड़ते थे। इस बार ऐसे समीकरण नहीं हैं जो कांग्रेस के पक्ष में दिखाई दे रहे हैं। पार्टी ने 2019 लोकसभा चुनाव में पंजाब की कुल 13 सीट में से 8 सीटों पर अपनी जीत दर्ज कराई थी। कांग्रेस पार्टी ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा एक साथ नहीं करके चरणबद्ध तरीके से, यानी यहाँ पर कई चरणों में की है। पार्टी आला कमान की सहमति के बाद पंजाब से संबंधित चार लोकसभा सीट की सूची हाल ही में जारी की गई है। इन चार नामों से पार्टी ने तीन चेहरों को बदला है, जैसे गुरदासपुर सीट पर सुनील कुमार जाखड़ की जगह सुखविंदर सिंह रंधावा को टिकट दिया है और खंडूर साहिब सीट से जसबीर सिंह गिल की जगह कुलबीर जीरा को उतारा है। इसके अलावा आनंदपुर साहिब सीट, जो कि कांग्रेस की जीती हुई सीट थी, वहां पर भी मौजूदा सांसद रवनीत सिंह बिट्टू की जगह अमरिंदर सिंह बरार को मौका दिया गया है, जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। इन चारों सीटों में से केवल गुरदासपुर सीट पर बीजेपी का कब्जा था। यहां गौर करने वाली बात यह है कि पंजाब के अमृतसर सीट पर 2019 के लोकसभा चुनाव में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी मैदान में थे। इस सीट पर कांग्रेस के उम्मीदवार गुरजीत सिंह औजला ने अपनी जीत दर्ज कराई थी। इन्हें पार्टी ने फिर से चुनाव लड़ने का मौका दिया है। और इस तरह फतेहगढ़ साहिब सीट की बात करें तो यहां कांग्रेस के उम्मीदवार अमर सिंह ने पिछले चुनाव में चार लाख ग्यारह हजार छह सौ इक्यावन वोट हासिल किए थे, जो कि करीब इकतालीस दशमलव सात पांच फीसदी था।
उन्होंने अपने करीबी प्रतिद्वंदी दरबारा सिंह को इस चुनाव में हराया था। अब कांग्रेस ने भले ही नए चेहरों को मैदान में उतार दिया हो, लेकिन पंजाब में कांग्रेस की दिक्कतें उसकी दिल्ली की पार्टनर आम आदमी पार्टी ने बढ़ा रखी है। पंजाब में आप बनी कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती। आपने फिर दिया कांग्रेस को बड़ा झटका। आप और कांग्रेस में मचा है सियासी घमासान। लोकसभा चुनाव से पहले पंजाब कांग्रेस को एक और बड़ा झटका लगा है। दलवीर गोल्डी ने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया। गौरतलब है कि दलवीर गोल्डी संगरूर से सुखपाल खैरा को टिकट दिए जाने से नाराज थे। दलवीर गोल्डी ने राजा वड़िंग को खत लिखकर कहा, पंजाब की कांग्रेस लीडरशिप से नाराज होकर मैं कांग्रेस के जिले प्रधान संगरूर और पार्टी की प्राथमिक मेंबरशिप से इस्तीफा दे रहा हूं। दलवीर गोल्डी ने 2022 के विधानसभा चुनाव में धुरी से मुख्यमंत्री भगवंत मान के खिलाफ चुनाव लड़ा था। हालाँकि चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद संगरूर में जब 2022 में हुए उपचुनाव में भी गोल्डी मैदान में उतरे थे, माना जा रहा था कि गोल्डी इस बार के चुनाव में संगरूर से चुनाव लड़ना चाह रहे थे, लेकिन पार्टी ने उनको यहाँ पर टिकट नहीं दिया, उनकी एक बात नहीं सुनी गई। गोल्डी ने अब तीसरे चरण के लिए वोटिंग से ठीक पहले कांग्रेस पार्टी को और अपने पद से इस्तीफा देकर पार्टी के सामने नई मुसीबत खड़ी कर दी है। गोल्डी की तरफ से इस्तीफा दिया जाने के बाद कांग्रेस के कई और नेता यहाँ पर कहें कि पार्टी से और पद से इस्तीफा दे सकते हैं और ये खबर जो है दिल्ली तक पहुँच चुकी है। इसके साथ साथ बड़ी संख्या में कार्यकर्ता भी पार्टी के रवैये से नाराज बताए जा रहे हैं और अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि पार्टी और पद से इस्तीफा देने वाले गोल्डी का अगला कदम क्या होगा। इससे पहले कांग्रेस के कई नेता बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। जालंधर से मौजूदा सांसद रवनीत सिंह बिट्टू के बीजेपी में शामिल होने के बाद इस सीट पर कांग्रेस संकट के दौर से गुजर रही है। काफी माथापच्ची के बाद पार्टी ने उनतीस अप्रैल को राज्य कांग्रेस प्रमुख अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग को खड़ा किया है। अब उनका मुकाबला बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे बिट्टू से है। आम आदमी पार्टी विधायक अशोक पराशर पप्पी और शिरोमणि अकाली दल के रणजीत सिंह ढिल्लों से है। पप्पी पहली बार के विधायक हैं और अपने निर्वाचन क्षेत्र के बाहर उन्हें ज्यादा कोई नहीं जानता है। साथ ही एक हिंदू ब्राह्मण उम्मीदवार होने के नाते उनके द्वारा बीजेपी को बिट्टू से अधिक नुकसान होने की संभावना है, क्योंकि यहाँ पर उच्च जाति के हिंदू का होना मुख्य वोट बैंक रहा है। वड़िंग को शहर में कुछ समर्थन मिलेगा, लेकिन उनकी किस्मत काफी हद तक इस बात पर निर्भर करेगी कि वो मुख्य रूप से तीन ग्रामीण क्षेत्रों में किस हद तक अपनी पकड़ बनाते हैं। आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार के चुनाव में जहाँ उनके लिए यहाँ पर मामला आसान कर दिया, जिसे ये कहा जा रहा है कि जालंधर में आप और कांग्रेस में साठगांठ जरूर हुई है, लेकिन फिलहाल यहाँ पर पंजाब में कांग्रेस की राह दिन पर दिन हर गुजरते दिन के साथ और ज्यादा मुश्किल होती जा रही है। ना सिर्फ उनके पार्टी नेता जिस तरह से बागी हो रहे हैं और उनके तेवर जो हैं वो यहाँ पर राहुल गांधी को डरा रहे हैं, बल्कि आम आदमी पार्टी ने भी यहाँ पर कांग्रेस की मुश्किलों में और इजाफा कर दिया है। और इन दोनों ही पार्टियों के बीच की जो खींचतान है उसका सीधा फायदा बीजेपी को मिलता हुआ नजर आ रहा है।
स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।